आज पांच दिवर्शियर निश्वर के योग सिकें के पांच वेजित के दुद्रे सब्सक्र को प्राणुक करने के पहले योग रिसी सब्सक्राइब गुर्वर्श प्रासावदन निये प्राणुक को जिस्वाद इरांद विवाराज के चरणों में कोटिसा अनमान करते हुए उनके सुक्त मुपनपती का अमाल करते हैं पीन बार लंबा गयरना प्राणुक के राधना ओुर्ण ओुर्ण ओड ओम् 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 लाखाः तक्षवितुर्वाए जन् वर्गोदे वाष्यादीमाई धियोयोदा प्रचोगया ओम् प्रयंपकम् यजामहे सुकंदें पूस्तिवादनं पुल्वाः रुकमिवा बंदनान मृत्योद मौक्षिया माम्रिताः ओम् सैनाव अवतु सैनाव उनस्तु सहर्यं कर्वाव है तेजस्विनावधी तमस्तु मामित्वे साव है ओम्यसतो मांतः गमया समतो मांज्योचिर गमया मित्योर्मायम्रितम गमया ओम् सर्वे भमंतु सुकिदां सर्वे शंतु निरामया सर्वे भत्रानि पश्यंतो मामकश्चित्दुख भागमे ओम् सान्ती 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 ओम् आप सेवित्य ग्यात्माद को गढ़नाए अब धीर धीम्रित आपों को गढ़ते हैं और हापों को धीरे धीरे भ्यारा में पिरकते हैं आम बोलते ही हमारे जीवान में एक ऐसा आभा मंडल तिफे आभा मंडल का दिल्मान हुआ कि मैं मंत्रों के द्वारा अपने आज को पभिष्य कर दिया हम सथी भगवान के प्रमात्मा के विराट के रुप को धारण करते गुए प्रणयाम का आनुद लेंगे प्रणयाम के साथ में हम अपने जीवन दर्सन को जीवन के प्रमधन को हमारा आश्रण कहता हो विवार कहता हो हम अपने जीवन में कैशन सफ़ा दो सकते हैं हमारा विद्याजन कैसे सफ़लता को प्राफ हो सके और हम जीवर में हर कल, हर जण, दूसरों के प्रेरणा श्रोद बन सके। दूसरों के लिए प्रगास का श्रोद बन सके। ऐसे स्रगास को जिमन करके विराण स्वरूप को जीते हुए धीरे-धीरे प्रणयम का जीवर दूर्टार्力 रिश्ट करूक जेते हैं。